राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सभी? दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही बढ़िया टेस्टी नाश्ता है, इंस्टेंट बनकर तैयार होता है दाल का, उसकी रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ज़्यादा ये वाला नाश्ता ना खाने में अच्छा लगता है, तो आप भी अपने घर में एक बार इस तरीके से बनाएँ। इसके लिए आपको ना दाल को पहले से भिगोना नहीं है रात भर के लिए, और मतलब इंस्टेंट ही नाश्ता आपको बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आधा कप मूंग की दाल ले ली है। दाल को ना कॉटन के कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना, धोना मत, ठीक है। और साथ में हमने आधा कप पोहे लिए, इनको भी सूती कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे हम। और इस तरीके से दोनों की क्वांटिटी आपको बराबर रखनी है। अच्छा, पोहे की जगह ना आप यहाँ चावल का यूज़ भी कर सकती हो, या पोहे लें, दोनों में से एक चीज़ ले लेना। तो यहाँ पर दोनों की क्वांटिटी बराबर रखना। और कभी-कभी ऐसा होता है जितनी जल्दी करो उतना ही काम लेट होता है। तो ये गैस की बटन ना बारिश के मौसम में पता नहीं कैसे क्या टाइट सी हो गई है। तो बस मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी है। और अब हम क्या करेंगे, जो हमारे दाल और पोहे हैं ना, उन्हें उस कढ़ाई में डालेंगे और रोस्ट कर लेंगे। तो कभी-कभी ना दोस्तों मुझे ऐसा लगता है जल्दी से वीडियो शूट हो जाए, बट उसी दिन ना ज़्यादा देर हो जाती है। ऐसा होता है, आपके साथ भी होता है क्या? मतलब कभी आपको जल्दी बनाने की सोचो और वो लेट हो जाता है, ऐसा मेरे साथ तो अक्सर ही होता है। तो यहाँ पर ना आपको दाल को अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पर अभी क्या बारिश का मौसम है, चौमासे के दिन है, तो दाल जो है ना बिल्कुल सीली सी हो जाती है, पोहे वगैरह भी। तो इनमें काफ़ी नमी सी है, तो इनको भूनेंगे हम, स्लो गैस पे भूनेंगे कि इनका रंग भी ज़्यादा बदले नहीं और ये अच्छे से भुन जाए, मतलब गर्म हो जाने चाहिए। और मतलब दो मिनट के लगभग ही टाइम लगेगा यहाँ पर, बिल्कुल ज़्यादा ऐसा नहीं है कि इनका कच्चापन वगैरह निकालेंगे, कुछ नहीं, बस इनको गर्म कर लेंगे अच्छे से हम यहाँ पर, और उसके बाद ठंडा होने के लिए रख देंगे। अच्छा, वहाँ पर दोस्तों आप चना दाल हो आपके पास तो उसको भी लेके वहाँ पर भून लेना, थोड़ा गर्म कर लेना। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ी सी ना प्याज कट कर लेंगे, हरी मिर्च ले लेंगे, लहसुन वगैरह ले लेंगे। तो यहाँ पर ना कटिंग थोड़ी बारीक बारीक आपको कट कर लेना है, जितनी बारीक आपसे प्याज वगैरह कट हो जाए उतनी बारीक आप यहाँ पर कट कर लेना। दोस्तों रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना भी ना भूलें। वैसे भी इन दिनों आप काफ़ी ज़्यादा वीडियोस को सपोर्ट कर रहे हो तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। प्लीज़ अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना और जल्दी मुझे बहुत आगे तक ले जाना। प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट करना ना भूलें, लाइक करना तो बिल्कुल ही ना भूलें, मुझे मोटिवेट करता है आपका एक लाइक, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें। यहाँ पर ठंडा होने के बाद ना आपको क्या करना है, जो दाल और हमने पोहे भून के रखे थे उन्हें अच्छे से पीस लेंगे। जितना बारीक हो सके उतना बारीक पीस लें, तो ये एकदम जो बारीक वाली सूजी नहीं आती, कुछ उस तरीके से आपकी दाल और पोहे अच्छे से यहाँ पर पिस जाएंगे। तो एकदम बढ़िया हो गई है बारीक वाली, मतलब सूजी जैसे। अब आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आधा कप ही बेसन ले लेना है। मतलब मैंने आधा कप बेसन लिया, आप चना की दाल को उस टाइम पर ले सकते हो और तीनों ही चीज़ को इकट्ठा पीस लेना। मेरे पास ना सच्ची बताऊं चना की दाल उस टाइम पर, मतलब जब मैंने ये रेसिपी बनाई थी जब थी नहीं घर में, इसीलिए यहाँ पर ना बाद में बेसन डाल लिया है। बाकी बात एक ही, आप देख लेना आपके पास दाल हो तो दाल ले लेना या फिर बेसन ले लेना इस तरीके से, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, दो चम्मच दही डाल देंगे। खट्टा नहीं है ये दही, तो थोड़ा सा मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पर पानी भी डाल दे रही हूँ इसका, क्योंकि बिल्कुल ताज़ा सा दही है इसीलिए।
अच्छे से दही के साथ सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। पता है इस तरीके से ना हम जो मूंग की दाल के मंगोड़े भी बोल सकती हूँ, बट इनका टेस्ट ना दोस्तों बहुत ही अलग निकल के आता है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो आप एक बार तुरंत के तुरंत इस नाश्ते को ज़रूर बनाना। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छे से मिक्स करते हुए एकदम गाढ़ा सा, जैसे कि हम किसी दाल वगैरह को पीसते हैं तो बेटर नहीं बनाते उसका गोल सा, बिल्कुल गाढ़ेपन पे दाल को थोड़ा सा पानी डाल के तो पीसा जाता है। जो दाल को हम पहले से नाइट के मतलब नाइट भर मतलब पानी में डाल के रख देते पूरी रात के लिए, और उसके बाद उसको पीसते, थोड़ा सा पानी डाल के पीसते एकदम गाढ़े से पन पे। तो बस सेम उसी तरीके से आपको यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी डाल के वैसी कंसिस्टेंसी कर लेनी है अपनी दाल की। अब आपको यहाँ पर जो आपने प्याज वगैरह मिर्ची वगैरह रखी वो भी डाल देना है। और अच्छा यहाँ पर पानी ना आपका एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा डल जाएगा, क्योंकि दाल वगैरह काफ़ी प्यासी होती है, तो यहाँ पानी तो आपको पिलाना होगा इनको। और कुछ इस तरीके से गाढ़ा सा आपको कर लेना है। तो अभी तो कुछ ज़्यादा ही गाढ़ा सा लग रहा है, थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे और अच्छे से मतलब इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी को कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पर मसाले में हम जीरा डालेंगे आधी चम्मच, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। थोड़ी सी हींग जरूर डालना, क्योंकि आप मंगोड़े बनाओ तो उसमें हींग ना हो तो टेस्ट ही नहीं आएगा। और प्याज वगैरह नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हो, हमारे यहाँ तो खाते हैं तो हम मैंने डाल दी, अच्छी लगती है ना मीठी मीठी। और काफ़ी लोग जो कान्हा जी वगैरह रखते हैं घर में, मतलब कान्हा जी जिनके यहाँ रहते हैं वो लोग नहीं खाते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, अच्छे से क्या करा, कढ़ाई रख दी है और अब इसमें हम ऑयल डाल देंगे। अच्छा मैंने कान्हा जी वाली बात करी तो एक बात बता दूँ, हम लोग क्या प्याज लहसुन खाना छोड़ नहीं पाते हैं। तो मेरे भी बड़े मन में रहता है कि कान्हा जी हमारे घर पे भी आए, पर नहीं हो पाता, क्योंकि क्या करें, घर में प्याज लहसुन खाते हैं, फिर उनकी पूजा वगैरह करो तो अच्छा नहीं रहता है, ऐसा कहते हैं। खैर दोस्तों यहाँ पर ना ऑयल गर्म हो गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, मंगोड़े तोड़ लेंगे। तो बस इस तरीके से एकदम दरदरे दाल के मंगोड़े बनते हैं ना, खाने में बड़े ही अच्छे लगते हैं। और इसमें आपको पहले से कोई प्रिपरेशन नहीं करनी, तुरंत के तुरंत आपके इंस्टेंट मूंग की दाल के मंगोड़े खाओ। वैसे चावल वगैरह इसमें डाले ना, जैसे हमने पोहे, इससे एकदम कुरकुरे रहते हैं ये, ठंडे होने के बाद भी खाओगे तो एकदम कड़क ही होंगे। तो अच्छे से अलटते पलटते हुए सेक लेना और एकदम नया नाश्ता है दोस्तों, आप इस तरीके से ट्राई जरूर करना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से मैंने इनको अलटते पलटते हुए बढ़िया तरीका से तल लिया है और एकदम कुरकुरे ये हो गए हैं। तो सभी मतलब मंगोड़े को हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। चम्मच से आप तोड़ो या हाथ से तोड़ो, आप देख लेना आपके हिसाब से। तो बस इस तरीके से आप नाश्ते को बनाएं, खाएं अपने घर में और सभी को खिलाएं। बहुत टेस्टी नाश्ता है, मेरे घर में ना सभी को बहुत पसंद आया था। और मैंने बोला ना जिस दिन ज़्यादा जल्दी होती है उस दिन कुछ काम ऐसे होते चले जाते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ दो घने आपके लिए तल के दिखा दिए हैं। दोस्तों मैं वापस से एक बात बोलना चाहूँगी, प्लीज़ वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो प्लीज़ आप लाइक कर दिया करें और चैनल पर नए आते हो तो सब्सक्राइब कर दिया करें। आप सभी सपोर्ट करते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरा भी ना आपके लिए वीडियो बनाने में काफ़ी फिर मन लगता है और लगता है ना कि मेरी यूट्यूब फैमिली को इंतजार है वीडियो का। तो प्लीज़ आप सभी ऐसे ही सपोर्ट करें जैसे आप कर रहे हैं और आगे भी ऐसे ही करते रहें। और बाकी तो मैं मुंह से बोलूँ धन्यवाद वगैरह तो पूरी नहीं होती हैं सारी चीज़ें, बस आप सभी अपना सपोर्ट वीडियोस पे ऐसे ही बनाए रखें और बस यही कहना चाहूँगी। तो यहाँ पर ना इस तरीके से आपको सभी घने को तल लेना है और काफ़ी सारा ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। तो बारिश के दिन चल रहे हैं, चौमासे का मौसम है तो आप भी बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। तो यहाँ पर ना एक आम ले लिया, आम तो खैर इन दिनों चल नहीं रहे होंगे। तो आप क्या करें, आम यहाँ पर अभी क्या है मतलब अचारी आम आ रहा था, ये वीडियो मैंने अभी कुछ दिन पहले बनाई थी ना तो अचार वगैरह के लिए आम वाम लेके आए थे तो उसमें एक आम की चटनी बना ली थी मैंने तो बहुत टेस्टी लगा था ये नाश्ता। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आमचूर पाउडर खटिया डाल के भी इस चटनी को बना सकते हो, कुल मिला के हरी मिर्च वाली चटनी है, हरा धनिया वगैरह डाल के इस तरीके से चटनी बनाएँ खट्टी खट्टी सी, और उससे इस नाश्ते को खाएँ तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो मैंने कुछ यहाँ पुदीना भी ले लिया और इस तरीके से आपको यहाँ पर इसमें काला नमक डाल देना है, थोड़ी सी लाल मिर्च वगैरह डाल दो, धनिया तो डंटल समेत ही डाल देना, वैसे ही पीला पीला हो रहा है चौमासे के दिनों का हरा धनिया है इसीलिए डंडी वंडी नहीं, बस अच्छे से धो लेना और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें और थोड़ी सी ना इसमें चीनी डालें, ची मतलब शक्कर डाल दोगे ना तो क्या होगा, ये खट्टी मीठी चटनी आपकी बनकर तैयार होगी। और है ना इस तरीके से आप बनाएं, आम की जगह आमचूर पाउडर ले लें, बाकी सेम यही प्रोसेस कर लें, एकदम टेस्टी चटनी बनके तैयार हो गई है। तो फटाफट से सर्व कर लेंगे इस नाश्ते को। दोस्तों कल फिर मिलेंगे, बाय।